हेलो दोस्तों, pre-MIX का आज हमारा सिक्सटी थर्ड एपिसोड है और अगेन वही ट्राई कर रहे हैं हम आपको कि Prelims रिलेटेड जितनी बातें बता सकते हैं CURRENT AFFAIRS से जुड़ी हुई हम बताएँ। और हमने बहुत सारे और इनिशिएटिव भी शुरू किए हैं, जैसे आज ही आपका पहला लेक्चर आया उस पर। और जैसे देखो, जैसे ग्रेजुअली Prelims नज़दीक आ रहा है एंड जैसे जिस तरह से नंबर ऑफ वैकेंसीज घटा दी गई हैं, अटेम्प्ट हमारा यही है कि हम थोड़ा सा मेंस को बैक बर्नर पे रख के अभी Prelims पे फोकस करें, क्योंकि 3 जून को अगर आप कॉन्फिडेंटली पेपर देकर आओगे, 4 जून से फिर मेंस शुरू कर देंगे, लेकिन पहले उस 782 में आना ज़रूरी है। तो इसीलिए हमारा Prelims पे फोकस ग्रेजुअली बढ़ता जाएगा, इनिशिएटिव्स भी बढ़ते जाएंगे। ओके दोस्तों, तो चलो शुरू करते हैं। तो आज का पहला सवाल है, it is about Aravallis. Aravallis को लेके अभी कुछ इशू चल रहे हैं कि उसको डिक्लेयर करना है फॉरेस्ट लैंड एटसेट्रा, वो बाद में डिस्कस करेंगे। आप पहले मुझे अरावलीज के रिलेटेड कुछ ये फैक्ट्स बताओ कि ये सही है कि गलत। पहला, ये oldest range of fold mountains, क्या ये फोल्ड माउंटेन्स हैं and in India? And Raisina hill, जो रायसीना हिल हमारा राष्ट्रपति भवन जहाँ पर या पीएमओ वगैरह बने हुए हैं, ये अरावलीज का पार्ट है। एंड गुरु शिखर, ये हाईएस्ट पीक है हमारी अरावली की। आपने बताना है इसमें से कौन सी कौन सी स्टेटमेंट्स सही हैं। 1 एंड 2, 2 एंड 3, 1 एंड 3 या सभी सही हैं। तो आप मुझे इसको आराम से बैठ के सोचो, बिल्कुल बेसिक सवाल है। अरावलीज पर UPSC Prelims में सवाल बहुत बार पूछ चुका है, हिमालयाज में पूछ चुके हैं, हम सब ट्राई करेंगे पूछने के आपसे। ओके, तो इसका correct answer is all of them are correct. ये फोल्ड माउंटेन्स हैं एंड ग्रेजुअली ये इतने पुराने हैं कि वेदरिंग हो हो के ये काफ़ी छोटे रह गए हैं हाइट में, इनकी हाइट काफ़ी जो जो घिस गई है और घट गई है। रायसीना हिल बिल्कुल सही है कि ये अरावलीज का टॉप मोस्ट, इसको नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट मानते हैं, नॉर्थ वेस्ट में पड़ता है अरावलीज के। एंड ये यहीं पर ही आपको जो दिखते हैं हमारे, जो मैंने आपको बताया जैसे राष्ट्रपति भवन वगैरह इंपॉर्टेंट ऑफिसेज रायसीना हिल पर। एंड गुरु शिखर ये माउंट आबू में है, अगर आप let's say कभी विजिट किया आपको पता होगा, ये हाईएस्ट पीक है अरावली रेंज की, अच्छी खासी ठंड होती है, तो साढ़े पाँच हज़ार टाइप फीट पर की ऊंचाई पर ये है। ओके, तो दोस्तों अगला सवाल देखते हैं एंड ये है <clears throat> अबाउट ओमान। आपको पता है अभी रिसेंटली हमारे प्राइम मिनिस्टर गए हुए हैं वहाँ पे, जो वेरियस कंट्रीज विजिट कर रहे हैं। तो ओमान के रिस्पेक्ट में आपको जहाँ जहाँ जैसे प्राइम मिनिस्टर जाते हैं वो कंट्रीज तो इम्पोर्टेंट हो ही जाती हैं, वो तो हमें पढ़नी ही पढ़नी है। ओके, जैसे आपने बताना है कि ओमान कौन सी कौन सी कंट्रीज़ के साथ अपने बॉर्डर शेयर करता है। देखो ओमान के आसपास कौन सी वाटर बॉडी लगती है एंड कोई आइलैंड है इंपॉर्टेंट, ये आपको अब पता होना चाहिए, UPSC पूछेगा आपसे। ओके, आपने बताना ओमान किससे बॉर्डर शेयर करता है, यूएई, सऊदी अरेबिया, यमन, कतर या कुवैत। इनमें से किन किन कंट्रीज के साथ ओमान अपना बॉर्डर शेयर करता है? ऑप्शंस आपने बिना देखे बताने, विच अब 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 ट्रू थोड़ा गलत आ गया। तो 1 2 3 2 3 1 2 3 4 या सभी के साथ करता है। ठीक है, इसको हटा देते हैं यहाँ से, ये गलत है। तो आप <clears throat> बताइए किसके साथ करता है, and correct answer is 1 2 and 3, इनके साथ ही करता है। कतर बहुत दूर है, कुवैत तो बहुत ही दूर है, ये तो ईरान इराक के पास पहुंच गए हम। एंड जैसे आप मैप भी देख सकते हो, मैंने मैप लगाया यहाँ पर, तो ये है हमारा Oman, Saudi Arabia, Yemen, UAE के साथ लगता है, एंड कतर अलग है। कतर लेकिन इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये छः कंट्रीज जीसीसी का पार्ट है ना, एंड कुवैत और ऊपर यहाँ जाके कुवैत है यहाँ पर, तो वो मैप में हमें नज़र नहीं आ रहा अभी, तो उसके साथ भी बॉर्डर शेयर नहीं करता। ओके, तो अब नया ये है क्वेश्चन अबाउट जो जाकुम ऑयल फील्ड, अभी न्यूज़ में आ रहे हैं मोदी जी के ने के चलते वहाँ पर एक हमने पड़ो आसपास के देशों में हमने एक ऑयल फील्ड भी खरीद ली। आपने जाकुम ऑयल फील्ड के कॉन्टेक्स्ट में बताना है पहला कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने 10% स्टेक एक्वायर कर लिया इस ऑयल फील्ड में, एंड ये ओमान में लोकेटेड है। तो आसान सवाल है, बहुत ही आसान, आपने बताना है कौन सी कौन सी स्टेटमेंट्स सही हैं, 1, 2, बोथ या none of these. Very easy question. Zakum oil field almost हर अखबार के पहले पेज पर आया, तो इसका correct answer is none of these. Reliance Industries ने नहीं खरीदी, जो ओएनजीसी की जो विदेश लिमिटेड है, ओवीएल, बीपीसीएल वगैरह सबने मिलके 600 मिलियन डॉलर्स दिए एंड 10% स्टेक ले लिया है। ओमान में नहीं है, कहाँ पर है ये? यूएई में, अबू धाबी है ना। Abu Dhabi <clears throat> is famous for oil trading, Abu Dhabi में लोकेटेड है। यूएई में otherwise various there are various kingdom ना, छोटे छोटे प्रिंसिपैलिटीज़ हैं। प्रिंसिपैलिटीज़ में से एक प्रिंसिपैलिटी है अबू धाबी की, तो अबू धाबी वाली जो प्रिंसिपैलिटी के पास जाकुम ऑयल फील्ड है, वो इंडिया ने उस पर स्टेक लिया है एंड रिलायंस इंडस्ट्रीज ने नहीं लिया, ये गलत है। ओके ठीक है दोस्तों, तो इसके सिवा वैसे अगर आपको बताऊं यहाँ पे क्विकली, इंडिया के पास और भी बहुत सारी जगहों पे, जैसे रशिया में साखालिन करके जगह है, साखालिन में इंडिया का स्टेक है, और अफगानिस्तान में there are Hajijak mines, Hajijak mines में आयरन, आयरन ओर निकालता है India, one of the very big mines, और उस माइन में से इंडिया आयरन ओर निकालता है, इंडिया का वहाँ भी स्टेक है। ईरान की जो फरजाद, ईरान की जो फरजाद ऑयल वाली जो हमारे पास एक फील्ड है उसमें हमारा स्टेक है। ऐसे वियतनाम में हनोई के पास हमारा एक स्टेक है। तो ऐसे प्लीज़ जहाँ जहाँ इंडिया का स्टेक है ये आपको पता होने चाहिए, ये UPSC के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। हाजी जक, साखालिन, फरजाद, हनोई, इसके सिवा और भी कोई अगर आपको पता लगती है तो प्लीज़ नीचे कमेंट्स में बताओ, सबकी मदद करो। ओके, नेक्स्ट देखते हैं आगे क्वेश्चन।
ये है national deworming initiative. National deworming initiative के लिए आपने बताना है कौन सी कौन सी बातें करेक्ट हैं। ये इसमें एक दवाई दी जाती है बेडाकुलिन, जो कि 10 साल से कम बच्चों को दी जाती है डीवॉर्मिंग करने के लिए, एंड ये हेलमिंथ रिलेटेड इन्फेक्शंस को कर्ब करने में हेल्प करती है। तो इसमें से आपने बताना है कि कौन सी कौन सी बातें सही हैं, वन टू बोथ या नन ऑफ दीज। अगेन आसान सवाल, रिसेंटली ये 10 फरवरी को मनाया जाता है, तो अगेन न्यूज़ में था, पीआईबी वगैरह अगर देखते हो पीआईबी में इसके बारे में खबर कवर हुई है, बहुत सारी खबरें आई हैं। एंड <clears throat> ये इसका correct answer is again two only, ये वन गलत है। बेडाकुलिन तो किसकी दवाई है? ये, ये दवाई टीबी की है, है ना। बेडाकुलिन अगर मैं बताऊं पैरेलली आइसोनियाजिड एटसेट्रा, तो इसकी कौन सी दवाई होती है जो डीवॉर्मिंग की? डीवॉर्मिंग की दवाई का नाम है एल्बेंडाजोल। ये मैं नीचे वैसे ना कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स भी लगा दूंगा आज। एल्बेंडाजोल करके दवाई दी जाती है, बहुत ही फेमस दवाई है डीवॉर्मिंग की। पेट में जैसे होता है ना कीड़े पड़ जाते हैं, तो उससे बच्चों की तब जो हालत ख़राब हो जाती है, उस जैसे बच्चों की ग्रोथ रुक जाती है, माल न्यूट्रिशन हो जाते हैं, क्योंकि वॉर्म्स ही सब कुछ खा जाते हैं, तो डी डीवॉर्मिंग करने के लिए दी जाती है एल्बेंडाजोल। और ये 19 ईयर से कम, 19 साल से कम वाले बच्चों को दी जाती है। इसका एक पीआईबी पे बहुत अच्छा एक पेज पड़ा हुआ है, थोड़ा सा पुराना पेज है लेकिन मैं डाल दूंगा अभी, उस पे बारे में आपको इस इनिशिएटिव के बारे में पता लगेगा आपको कि ये इनिशिएटिव है क्या। एंड हेलमिन्थ्स क्या होते हैं, हेलमिन्थ्स के बारे में पढ़ो। हेलमिन्थ जो वर्म्स होते हैं और ये सॉइल से आते हैं, इसको इनके जो, जो रिलेटेड इन्फेक्शंस होती हैं उनको एस टी एच कहा जाता है, सॉइल ट्रांसमिटेड हेल्म, जो soil transmitted helminth related infection जो सॉइल से आती हैं एंड सॉइल से ट्रांसमिट होती हैं हेलमिंथ रिलेटेड इन्फेक्शंस, इसको हेलमिंथियासिस भी कहा जाता है। तो ये बच्चों में चले जाते हैं ये कीड़े सॉइल से और बच्चों को फिर बीमार, बीमारियां हो जाती हैं बहुत तरह की और माल न्यूट्रिशन हो जाते हैं। तो मैं इसको पेज नीचे लगा रहा हूँ पीआईबी का, आप उसको पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ओके चलो अपना आज का आखिरी सवाल करते हैं। ये है about India health fund. India health fund के रिगार्डिंग आपने बत-, बताना है। ये डब्ल्यू एच ओ ने G O I government of India के साथ कोलैबोरेशन में लॉन्च किया था 2015 में। एंड ये सोशल इन्वेस्टमेंट या फिर एक तरह से जो सामाजिक चीज़ों में इन्वेस्ट करने की ट्राई करता है, जो कि बहुत ही मेजर पब्लिक हेल्थ चैलेंज है जैसे एच आई वी एंड लेप्रोसी। ठीक है, ये आपने बताना इसमें से कौन सी कौन सी बातें अगेन करेक्ट हैं about India health fund. And correct answer is none of these. ये डब्ल्यू एच ओ का कोई लेना देना नहीं है इसमें। और ये अभी अदरवाइज वैसे एक बताता हूँ आपको मैं, एक ग्लोबल लेवल, लेवल पे एक फंड है जो उसको ग्लोबल, द ग्लोबल फंड कहा जाता है। वो ग्लोबल फंड में बहुत पैसा पड़ा हुआ है और वो उसने ही इन्वेस्ट करता है आई एच एफ में इन्वेस्ट करने की सोचिए। टाटा, जो टाटा ट्रस्ट है, टाटा ट्रस्ट ने जी ओ आई के साथ मिलके ये फंड बनाया और एच आई वी लेप्रोसी नहीं कवर कर रहे वो। इंडिया की दो इम्पॉर्टेंट जो हैं बीमारियां वो हैं टीबी एंड मलेरिया। इसको कैप्चर करने के लिए, इसको ख़त्म करने का अटेम्प्ट है टीबी 2025 तक एंड मलेरिया 2030 तक, बिल्कुल ही इराडिकेट करने का प्लान बनाया है। उसके रिगार्डिंग ये फंड न्यूज़ में था, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके रिलेटेड एक हिंदू का पेज है, मैं नीचे उसको लगा रहा हूँ, आप उसको और रीड कर सकते हैं इसके बारे में, ठीक है दोस्तों। तो बस यही आपसे था आज, और जो वही है कि अब Prelims की तरफ एफर्ट बढ़ाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आखिरी 125 के आसपास दिन रह गए हैं। अदरवाइज़ ये 125 दिन 125 प्लस 365 बन सकते हैं अगर हमने 125 दिन में ठीक से इन्वेस्ट नहीं किया। इसलिए पढ़ो, टेस्ट करो खुद को, देन और पढ़ो और टेस्ट करो। बट एक और यहाँ पे वार्निंग क्या है कि क्वालिटी स्टफ पढ़ो एंड क्वालिटी टेस्ट ही दो, ठीक है दोस्तों। तो रियलिटी चेक मिलता रहेगा आपको एंड ग्रेजुअली धीरे धीरे करके ही हमने बहुत बड़ा काम करने की सोचनी है, ठीक है। मिलेंगे अपने अगले PRE-MIX में, तब तक के लिए good night, thanks a lot.